दोस्तों, एक बहुत ही शानदार भर्ती जो है निकलकर आ चुकी है Haryana Police Constable में। जी हाँ दोस्तों, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हरियाणा की जो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है HSSC, उनके द्वारा जो है नोटिफिकेशन यहाँ पे देख सकते हैं पब्लिश कर दिया गया है। यहाँ पे जो भर्ती होने वाली है फ्रेंड्स पुलिस कांस्टेबल की होने वाली है, 6000 पदों पे ये भर्ती रहने वाली है। ऑल इंडिया किसी भी राज्य से आते हैं तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मेल और फीमेल दोनों candidates यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ बात करें कि आपको फॉर्म भरने के लिए कोई भी फी, तो यहाँ देखिए साफ साफ लिखा गया no fee is required to be deposit by the any candidates for applying against any post. मतलब कोई भी आपको एप्लीकेशन फी नहीं देना है फॉर्म भरने के लिए। इसके अलावा इसका जो ऑनलाइन स्टार्ट होगा 20 फरवरी से लेकर 21 मार्च 2024 तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में जो है हम इस भर्ती के बारे में सारी जानकारी को आपको बताने वाले हैं, जैसे कि आपको फॉर्म भरने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, सैलरी क्या मिलेगा, एज लिमिट कितना है, दौड़ कितना होता है, हाइट क्या चाहिए, ये सारा प्रोसेस बताएंगे। इसके अलावा सिलेक्शन प्रोसेस भी बताएंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी बताएंगे कि कौन लोग फॉर्म को भर सकता है एक्चुअल में। सारा चीज़ को हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन जो है समझ में आ सके। तो पहले हम समझते हैं कि कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं recruitment for 6000 post of police department, यानी पुलिस डिपार्टमेंट में जो है 6000 पदों पर भर्ती जो यहाँ पे निकाली गई है। ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पे इनवाइट करे गए हैं। आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पे देख सकते हैं और 20 फरवरी से लेकर 21 मार्च तक आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। यहाँ बोला गया है कि डिपार्टमेंट पुलिस डिपार्टमेंट हरियाणा, इसके लिए क्वालिफिकेशन और यहाँ पे पोस्ट डिटेल्स के बारे में जानकारी दिया गया है कि कैटेगरी 1 में 5000 पोस्ट को रखा गया है मेल कांस्टेबल जनरल ड्यूटी के लिए, और कैटेगरी नंबर 2 में 1000 पोस्ट रखा गया है फीमेल candidates के लिए, और यहाँ पे कांस्टेबल ये भी जनरल ड्यूटी ही रहने वाला है। यहाँ पे आपको जो है रिजर्वेशन वाइज दिखा दिया गया कितनी वैकेंसी है। जैसे यहाँ पे नॉन ईएसएम जनरल देखेंगे तो वहाँ पे 1800 एससी के लिए, 900 बीसी ए के लिए, 700 बीसीबी के लिए, 400 ईडब्ल्यूएस के लिए, 500 यहाँ पे आपको जो है रखा गया है। और जो एक्स सर्विसमैन है उनके लिए यहाँ पे अलग से सीट को रिजर्व किया गया है। इस, इसी तरह से आप फीमेल में भी देख सकते हैं category wise non ESM में आप देखेंगे तो ये सब पद जो है आपको रखे गए हैं कैटेगरी वाइज, और ईएसएम यानी एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पे पदों को रिजर्व किया गया है। तो ये वैकेंसी फ्रेंड्स यहाँ पे निकाली गई। बात करें यहाँ पे क्वालिफिकेशन की, दो, दोनों पद के लिए मेल और फीमेल दोनों candidates यहाँ पे जो है फॉर्म भरना चाहते हैं तो वो जो है 10+2 यानी 12वीं पास होने चाहिए किसी भी बोर्ड से, किसी भी इंस्टीट्यूट से, और आप मैट्रिक स्तर पर हिंदी या संस्कृत, मतलब कोई एक सब्जेक्ट आपके जो है मैट्रिक स्तर पे होने चाहिए, दोनों में से कोई एक, या तो हिंदी हो या तो संस्कृत हो, दोनों है तो अच्छी बात है, लेकिन एक बोला गया है कोई आपका होना चाहिए। कोई एक्स्ट्रा वेटेज आपको नहीं दिया जाएगा अगर आपने इससे आगे भी पढ़ाई कर रखा है तो, जैसे हायर एजुकेशन क्वालिफिकेशन। यहाँ बात करें सैलरी की तो देख सकते हैं स्टार्टिंग सैलरी आपका जो है लेवल 3 का होता है, जो कि 21,700 आपका जो है ये स्टार्टिंग सैलरी होता है, ये आपका पे स्केल है। अब यहाँ पे बात करें पे स्केल से कितना आपको सैलरी इन हैंड के आसपास आएगा। देखिए इसमें 21,700 तो आपको सैलरी दिखाया गया है, इसमें आपका डीए, पीए, बहुत सारे जो है अलाउंसेंस ऐड होते हैं। तो ये सब अलाउंसेंस अगर जोड़ दिया जाए तो लगभग लगभग सैलरी आपकी जो है ना तीस हज़ार प्लस आपको यहाँ पे स्टार्टिंग इन हैंड सैलरी आपको देखने को मिलेगा। अब डिपेंड करता है कि आप कौन से शहर में आ, वर्क करने के लिए जाते हैं, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हैं कि आप जो है राजधानी में हैं कि ग्रामीण क्षेत्र में आपकी ड्यूटी लगी है, तो उस हिसाब से भी सैलरी थोड़ा बहुत अंतर हो जाता है। तो ये आपकी सैलरी इन हैंड तीस हज़ार के आसपास, तीस से तैंतीस बत्तीस यही आपका सैलरी जो है इन हैंड आपको रहेगा। हर साल वृद्धि भी होते रहता है। तो सैलरी के मामले में अच्छी भर्ती है बारहवीं पास पे। बात करें एज लिमिट की तो 18 से 25 वर्ष की आपकी उम्र सीमा है, तो आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। एक फरवरी 2024 को आपका यहाँ पे जो है ये डेट ऑफ बर्थ का जो है काउंट करे जा रहे हैं। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो एज रिलैक्सेशन आपको यहाँ पे दिया जाएगा, जो कि यहाँ पे देखिए बताया गया है कि फॉर एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पे एक्स सर्विसमैन जो है उन, वो है उनके लिए यहाँ पे जो है आपका एज में छूट है। इसके अलावा आप देखेंगे तो यहाँ पे जो candidates SC से आता है और बैकवर्ड क्लास से आता है और ईडब्ल्यू से आता है, उनको अपर एज लिमिट में पाँच ईयर का जो है आपको जो है यहाँ पे छूट जो है दिया जाता है। इसके बाद यहाँ पे criteria for selection and examination, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। देखिए मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि सबसे पहले आपका फिजिकल होगा, तो फिजिकल किस बेस पे होगा यहाँ पे समझिए। जैसे मान लीजिए हरियाणा SSC हर साल जो है ना कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट करती है। देखिए कॉमन एलिजिबिलिटी सीईटी एग्जाम होता है, तो जो भी candidates सीईटी पास किया हुआ है इस बार वाला दो हज़ार जो तेईस में कंडक्ट हुआ था, यहाँ देखिए साफ साफ लिखा गया है, यहाँ देखिए advertisement common entrance test of group C qualified candidates, मतलब जो candidates group C qualify है, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो हरियाणा के द्वारा निकाला गया था, जो क्वालिफाई है वही लोग फॉर्म को भर ही पाएगा, दूसरा कोई यहाँ पे नहीं भर पाएगा। और जो ये मतलब पास है कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट वही फॉर्म को भरेगा और उन्हीं को जो है ना मेरिट तैयार किया जाएगा उनके जो है क्वालिफाइंग सीईटी के बेस पे, और उन्हीं को जो है फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट और फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट, ये दोनों टेस्ट कंडक्ट करे जाएंगे। और उसके बाद से आपका जो है नॉलेज टेस्ट होगा और फिर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और लास्ट में आपका जो है Result आ जाएगा और आप सिलेक्ट हो जाएंगे। तो ये इसका ओवरऑल सिलेक्शन प्रोसेस है। अब यहाँ पे आप लोग बोलेंगे कि सर हमने यहाँ पे कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट दिया ही नहीं है, तो फिर आप एलिजिबल नहीं है। जिस तरह से यूपी में पीटी एग्जाम होता है, आप सबको पता है यूपीपीएसएससी के द्वारा, तो उसी तरह से हरियाणा में भी ना अब कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यहाँ पे हो रहे हैं, सीईटी हो रहे हैं हर साल। तो जो candidates यहाँ पे कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट पास है ग्रुप सी वाला, वही यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर पाएगा, दूसरा कोई यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई नहीं करेगा। लिखा हुआ है Merit obtained by them in common eligibility test for physical measurement test and for them then for physical screening test, both which will be qualifying in nature. ये दोनों क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, आपको क्वालिफाई बस करना है, इसके लिए कोई मार्क्स आपको नहीं मिलेंगे। इसके अलावा लिखा गया short listed qualify candidates equal to 4 times of number advertise post of each category for knowledge test. मतलब 6000 जो वैकेंसी है उसके जो है 4 गुना candidates को क्या करेंगे ये लोग जो है नॉलेज टेस्ट में बुलाएंगे, यानी यहाँ पे 24,000 candidates को ये लोग क्या करेंगे नॉलेज टेस्ट में बुलाएंगे, उतना मेरिट ये तैयार करेंगे। किसके लिए, तो नॉलेज टेस्ट के लिए। तो नॉलेज टेस्ट लास्ट में होगा, एक छोटा सा रिटन एग्जाम होता है। अब समझते हैं कि फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट क्या होता है, यानी आपकी हाइट वगैरह क्या नापी जाती है। तो यहाँ पे बोला गया अपेंडिक्स बी में जो जानकारी दिया गया है उसके अकॉर्डिंग जो है हम मेजरमेंट टेस्ट यहाँ पे करेंगे। तो देखिए अपेंडिक्स बी के अकॉर्डिंग हम देखा जाए तो इसमें जो हाइट नापी जाती है मेल कांस्टेबल के लिए तो 170 सेंटीमीटर आपकी जो है हाइट नापी जाती है जनरल candidates के लिए, और इसमें आपकी जो चेस्ट नापी जाती है 83 सेंटीमीटर अनएक्सपेक्टेड, मतलब बिना फुलाए हुए 83 होना चाहिए। और यहाँ पे बात करें फुला की तो 87 यहाँ पे आपको रखा जाता है, 4 सेंटीमीटर का आपको जो है यहाँ पे फुलाव आना चाहिए चेस्ट में। और अगर कोई मान लीजिए रिजर्व कैटेगरी से आता है तो उनकी हाइट जो है 168 सेंटीमीटर यहाँ पे मिनिमम रखी जाती है, और चेस्ट की बात करें तो 81 से लेकर 85 यहाँ पे जो है रखा जाता है। तो ये आपका यहाँ पे चेस्ट रहता है। अगर हम बात करें फीमेल के लिए तो फीमेल में यहाँ पे जो है हाइट और ज़्यादा कम भी हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे जो है रहती है, आप समझ गए। तो ये पहले आपका जो है पीएमटी होगा, फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा, उसके बाद से आपका जो है फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, यानी आपकी जो है इसमें दौड़ वगैरह होती है। तो देखिए मेल candidates को जो है आपको दौड़ करना है 2.5 किलोमीटर 12 मिनट में, फीमेल को करना है 1 किलोमीटर की रनिंग छः मिनट में, एक्स सर्विसमैन को 1 किलोमीटर की रनिंग करनी है 5 मिनट में। तो ये आपके जो है फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट यहाँ पे होता है, यानी दौड़ होता है। तो ये आपके होते हैं। जो candidates physical measurement test qualify होता है उन्हीं को यहाँ पे जो है आगे फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट यानी दौड़ वगैरह के लिए बुलाया जाता है। अब यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है कि रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन डिवाइस जो है के द्वारा आपके जो है रनिंग यहाँ पे कराई जाती है, जिसमें आपके काउंट होते हैं कि कितना आपने दौड़ा हुआ है। इसके बाद आता है नॉलेज टेस्ट। तो आपका पीटी और पीएमटी दोनों जब क्वालिफाई हो जाते हैं उसके बाद से, मतलब पीएमटी और पीएसटी, तो उसके बाद से आपका होता है नॉलेज टेस्ट। नॉलेज टेस्ट देखेंगे तो इसमें आपका जो है ना इतना परसेंट का होता है, चौरानवे दशमलव पाँच मतलब मैक्सिमम मार्क्स का होता है, जिसमें objective type, multiple choice question ये सब आपके रहते हैं। और यहाँ देखेंगे तो हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपका जो एग्जाम्स होते हैं। अब यहाँ देखेंगे तो बताया गया है कि एडिशनल वेटेज आपको जो है जो एनसीसी सर्टिफिकेट होल्डर्स हैं और सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के अंतर्गत आते हैं तो उनको जो यहाँ पे 5.5 मार्क्स यहाँ पे मिल जाते हैं, यानी चौरानवे दशमलव पाँच अब प्लस जोड़ेंगे 5.5 मार्क्स तो ये हो जाता है 100%। तो इसी बेस पे आपका सिलेक्शन यहाँ पे होता है लास्ट में। अब देखिए यहाँ पे Syllabus क्या रहता है नॉलेज टेस्ट का, जो चौरानवे दशमलव पाँच मार्क्स का होता है। इसमें आपके Syllabus जो होते हैं general studies, general science, current affairs, general reasoning, mental aptitude, numerical ability, agriculture, animal husbandry से भी क्वेश्चंस आते हैं। अब यहाँ लिखा there shall be at least ten percent question related to the basic knowledge of computer. तो कंप्यूटर से भी आपके यहाँ पे दस परसेंट के जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। बीस percent question related to basic knowledge about Haryana, यानी हरियाणा से बीस परसेंट के जो है क्वेश्चंस आपके आते हैं हरियाणा से ही स्पेशली। तो ये जो है आपके Syllabus रहते हैं। अब इसमें देखेंगे तो बताया गया है कि टेन प्लस टू का जो लेवल है वही आपका यहाँ पे रहने वाला है क्वेश्चनिंग का। अब पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो ओ एम आर बेस आपका जो है नॉलेज टेस्ट होगा। अब इस नॉलेज टेस्ट में आप देखेंगे तो there shall be no negative marking, कोई आपको जो निगेटिव मार्किंग नहीं जो है रहता है। तो आप अगर दो तीन चार दस क्वेश्चन छोड़ के आ रहे हैं तो उसमें आप तुक्का मार दीजिए, क्या पता एक दो सही हो जाए, तो ये चीज़ आप कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है सारा चीज़ दे दिया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे जो है ये बताया गया Syllabus के बारे में। अब सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया में देखेंगे तो ये सब बताया गया कि आप जो है क्या किए हैं तो आपको कितना परसेंट का अलग से वेटेज यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये सारी इंफॉर्मेशन फ्रेंड्स जो है यहाँ पे आ चुकी है। आवेदन जो है बीस मार्च से सॉरी बीस फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जो भी candidates पास हैं सी ई टी, प्लीज़ हमें जो है मेल करें, ठीक है ना। हम जो है आपका फॉर्म फ्री ऑफ कॉस्ट में भर के देंगे। जी हाँ दोस्तों, हालांकि फ़ी तो लग नहीं रहा है, फिर भी हम आपको कोई चार्ज नहीं लेंगे। और इसी बेस पे हम जो एक वीडियो को भी शूट कर लेंगे कैसे आपको फॉर्म को भरना है। तो जो भी candidates हमसे फॉर्म भरवाना चाहता है वो हमें मेल कर सकता है। मेरा मेल आईडी है D S dot helping at the rate Gmail dot com. अपनी सभी जानकारी को मेल करेंगे, हम अपना WhatsApp नंबर आपको देंगे और उसके थ्रू आप क्या करेंगे, हमसे जो फॉर्म को भरवा सकते हैं। तो आप हमें अपनी जानकारी को मेल करें, ठीक है ना। ये मेरा मेल आईडी है, इस मेल आईडी पे डी एस डॉट हेल्पिंग, एक बार और यहाँ मैं लिख देता हूँ। होता क्या है ना फ्रेंड्स, हमारे पास candidates नहीं है और अगर आप सी ई टी पास हैं तो ही आप फॉर्म को भर सकते हैं। तो फिर हमारे पास इस प्रकार कोई candidates नहीं है तो फिर मैं फॉर्म फिलअप का वीडियो नहीं ला सकता हूँ, तो इसीलिए आपकी आवश्यकता पड़ रही है। तो अगर आप सी ई टी पास हैं, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, तो आप हमें मेल करिए। ये मेरा मेल आईडी है D S dot helping at the rate Gmail dot com. हम आपकी जो है फॉर्म को फ्री ऑफ कॉस्ट में भर देंगे। अब यहाँ पे देखिए, कोई भी फॉर्म भरने में आपको दिक्कत हो रही है तो आप इनका टोल फ्री नंबर है नौ से लेकर शाम को पाँच बजे तक आप इनसे बात भी कर सकते हैं अगर आपको फॉर्म भरने में कोई भी दिक्कत होती है। हाउ टू अप्लाई का प्रोसेस यहाँ पे बता दिया गया है कि कैसे आपको फॉर्म को भरना है। डॉक्यूमेंट्स देखिए क्या क्या लगेगा फॉर्म भरते समय, ये पहले समझ लीजिए। देखिए आपको जो भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन बोला गया, जैसे कि दसवीं बारहवीं बारहवीं पास होना चाहिए इस फॉर्म को भरने के लिए, तो वो आपको दोनों डॉक्यूमेंट्स चाहिए, दसवीं का भी और बारहवीं का भी। मैट्रिक सर्टिफिकेट भी चाहिए जिस पे आपका डेट ऑफ बर्थ शो होना चाहिए। अगर आप SC या बीसीए, बीसीबी या ईडब्ल्यूएस या ईएसएम एक्स सर्विसमैन से आते हैं तो इन सब का जो है सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे बनवा के रखना है। जो भी वेटेज का क्लेम करना चाहते हैं, जैसे कि एनसीसी या साइको इकोनॉमिक्स जैसे चीज़ों के ऊपर, तो वो अपना जो है सर्टिफिकेट यहाँ पे देंगे। फोटोग्राफ लगेगा, सिग्नेचर लगेगा, अपलोड करना है आपको। इसके बाद से scan copy of all document showing higher qualification, अगर आप इससे ज़्यादा भी पढ़े हैं, जैसे बारहवीं से ज़्यादा पढ़े हैं, तो उसका जो डॉक्यूमेंट्स है वो भी आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। जैसे बहुत सारे कैंडिडेट्स ग्रेजुएशन कर चुके हैं तो वो भी अपना जो है डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे दे सकते हैं अगर वो शो करते हैं फॉर्म भरते समय। तो इसके बाद से बोनाफाइड रेसिडेंस सर्टिफिकेट, यानी आपको निवास प्रमाण पत्र देना होगा। अगर आप हरियाणा के निवासी हैं और फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपको निवास बनवाना होगा। अदर स्टेट वाले यहाँ पे निवास नहीं लगेगा, ना ही जाति लगेगा। इसकी वजह से इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट if applicable, इसके अलावा और कोई सर्टिफिकेट आप दे सकते हैं। ई एस एम यानी E W S sorry ex service economically weaker second, यानी जो जनरल से आते हैं दस परसेंट रिजर्वेशन में, उनको तेईस चौबीस का जो है ना ई ई डब्ल्यू सर्टिफिकेट यहाँ पे मांगा गया है। इसके अलावा देखेंगे तो बी सी ए और बी सी बी का जो कैटेगरी सर्टिफिकेट लगता है वो भी तेईस चौबीस वाला यहाँ पे आपको लगेंगे। तो ये सब आप डॉक्यूमेंट्स जो है बनवा लेंगे। अभी आपके पास जो है दस दिन का समय है, क्योंकि आवेदन जो है बीस तारीख से स्टार्ट हो रहे हैं। तो अभी आप जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप लोग जो है ये फॉर्म मतलब फॉर्म भरने से पहले सभी डॉक्यूमेंट्स को बनवा लीजिए अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो, क्योंकि ये सब डॉक्यूमेंट्स आपके मांगे जाएंगे फॉर्म भरते समय। अब डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट या एनेक्सर आठ में दिया गया, मैं आपको दिखाऊंगा डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट क्या होता है। इसी में फॉर्मेट दिया हुआ है, उसको आपको हैंड रिटन में लिख के और आगे अपलोड करना है, मतलब फॉर्म भरते समय अपलोड करना है। तो ये अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। डिस्चार्ज सर्टिफिकेट अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो, eligibility criteria for family member of E S M, E S M के कोई फैमिली मेंबर है तो उनकी भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का जो है सर्टिफिकेट होता है वो आपको यहाँ पे देना होगा। और इसके बाद से disability certificate for dependent of disable A S M, तो उनको भी अपना सर्टिफिकेट देना होगा। फ्रीडम फाइटर के अगर आप क्लेम कर रहे हैं चिल्ड्रन या ग्रैंड चिल्ड्रन, तो उसका भी सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे देना होगा। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे जो आपका लगने वाला है यहाँ पे हैंड रिटन डिक्लेरेशन, वो क्या है। देखिए इसी में आपको दिया हुआ हैंड रिटन डिक्लेरेशन, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। वो आपको खुद के राइटिंग में लिख के और अपलोड करना है स्कैन करके। देखिए एनेक्सर आठ, इसको आप प्रिंट कर लेंगे और ये जो इंग्लिश हिंदी में लिखा हुआ है ना, सेम अपने खुद के राइटिंग में यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे इस तरह से लिखना है, ठीक है ना। और लिख के आपको जो है पूरा ये पूरा पैराग्राफ यहाँ तक लिखेंगे, इसी इसके अंदर, इस बॉक्स के अंदर इतना इतना, ठीक है ना, यूज करते हुए। और यहाँ पे अपना हस्ताक्षर करेंगे जैसे भी करते हो। फिर इस इंग्लिश वाले जो है मैटर को यहाँ से यहाँ तक आपको यहाँ पे लिखना है, जो भी यहाँ लिखा हुआ है सेम सेम छाप दीजिएगा। और फिर यहाँ पे अंग्रेजी में आपको सिग्नेचर कर देना, यहाँ हिंदी में सिग्नेचर कर दीजिएगा जैसे भी करते हो। और उसके बाद से इसी को स्कैन करके आपको अपलोड करना है। तो ये आप तेईस नंबर पेज पे डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि आपका दिया हुआ है हैंड रिटन डिक्लेरेशन वाला में, ये लगेगा फॉर्म भरते समय। अब आती है यहाँ पे कि किसका फॉर्म रिजेक्ट होने के पूरे चांसेस रहते हैं। तो जो एक से ज़्यादा फॉर्म भर देगा उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा।
जो इनकम्प्लीट या जो फाइनल सबमिट नहीं करेगा उनका भी फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। अगर कोई बंदा दसवीं बेस पे हिंदी या संस्कृत नहीं पढ़ा है कोई एक विषय, तो उनका भी फॉर्म रिजेक्ट होने के पूरे चांसेस होते हैं। और यहाँ पे जो भी एकेडमिक क्वालिफिकेशन बोला गया है कट ऑफ डेट के अकॉर्डिंग वो नहीं मैच कर रहा है, उनका भी फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट हो जाएगा। इसकी वजह से अंडर एज या ओवर एज जिनका हो गया है वो भी यहाँ पे रिजेक्ट हो जाएंगे, फॉर्म नहीं भर पाएंगे। इसके अलावा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो है आपका मिसमैच होते हैं, वेरिएशन होता है उसमें, तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। लैक ऑफ एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो एडवर्टाइजमेंट में दिया गया वो भी आप यहाँ पे है, तो आप यहाँ पे रिजेक्ट हो जाएंगे। इसके अलावा देखेंगे तो और भी बहुत सारा इन्फॉर्मेशन दिया हुआ आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। तो I hope आपको जानकारी समझ में आया होगा Haryana Police Constable भर्ती के बारे में। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। जैसे ही आप हमें, अ, मेल आईडी पे अपनी जानकारी साझा करेंगे, हम एक फॉर्म फिलअप के रिगार्डिंग एक अलग से प्रॉपर वीडियो लेकर आ जाएंगे। तो आप हमें जो है जानकारी को शेयर कर सकते हैं, बिल्कुल ट्रस्ट करिए, कोई भी दिक्कत आपके साथ नहीं होगा, अच्छे से आपका फॉर्म हम भर के आपको ही दे देंगे। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।